नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं टेक्निकल अस्त्र में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचार को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, हाल ही में भारतीय नौसेना के प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार जी ने स्वदेशी कन्वेंशनल डीजल पनडुब्बियों को विकसित करने की एक महत्वाकांक्षी पहल प्रोजेक्ट 76 की शुरुआत की घोषणा की है और भारत इन पनडुब्बियों को स्वदेशी रूप से तैयार करेगा। आपको बता दें कि प्रोजेक्ट 76 प्रोजेक्ट 75 आई के सक्सेसर के रूप में काम करेंगे, जो कि वर्तमान में चल रहा है। इसमें जर्मनी और स्पेन से छह नेक्स्ट जनरेशन की पनडुब्बियों का अधिग्रहण शामिल है। इन पनडुब्बियों का निर्माण भारत में ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी समझौते के तहत किया जाएगा। प्रोजेक्ट 75 आई से प्राप्त जो अनुभव और विशेषज्ञता है और साथ ही भारत की पनडुब्बी डिजाइन और विकास क्षमताओं में हुई प्रगति प्रोजेक्ट 76 के लिए एक मजबूत बेस यानी कि आधार के रूप में काम करेगी। और प्रोजेक्ट 76 की जो छह नई नेक्स्ट जनरेशन की पनडुब्बियां हैं उनमें स्वदेशी डिजाइन और डेवलपमेंट पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। कहा जा रहा है कि प्रोजेक्ट 76 का जो डिजाइन चरण है वो अगले कुछ सालों में पूरा हो जाएगा और पनडुब्बी का निर्माण लगभग 2030 से पहले ही शुरू हो जाएगा, जो कि भारत के पनडुब्बी आधुनिकीकरण प्रयासों में एक महत्वपूर्ण कदम है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, डीआरडीओ ने लेजर बेस्ड बायोवॉरफेयर डिटेक्शन को आगे बढ़ाने के लिए प्राइवेट पार्टनरशिप की तलाश करनी शुरू कर दी है। डीआरडीओ के laser science and technology centre के द्वारा विकसित इस तकनीक में बायोवॉरफेयर डिटेक्शन और होमलैंड सुरक्षा में क्रांति लाने की क्षमता है। डीआरडीओ का मानना है कि इस तरीके की तकनीक का इस्तेमाल देश की सुरक्षा, पर्यावरण विज्ञान और चिकित्सा विज्ञान में किया जाएगा। दोस्तों, जिस तरीके से जैव आतंकवादी खतरे बढ़ रहे हैं उसे देखते हुए कि जो तकनीक है वो हमारे सैन्य कर्मियों और नागरिक दोनों को जैविक और रासायनिक युद्ध एजेंटों और विस्फोटों से बचाने का काम करेगी। और डीआरडीओ के द्वारा इस तकनीक का व्यवसायीकरण का मतलब साफ है कि यह पहल बायो वॉरफेयर यानी कि जैव युद्ध रक्षा में महत्वपूर्ण कदम होगा और इस तकनीक का इस्तेमाल जीवन बचाने, राष्ट्रीय सुरक्षा को मजबूत करने और जैविक एजेंटों का पता लगाने के लिए किया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। रशिया यूक्रेन संघर्ष के बाद भारतीय वायुसेना ने लगभग 3000 एयरक्राफ्ट कंपोनेंट्स है उनका स्वदेशीकरण किया है, जिसकी वजह से 2022 से जून 2023 तक 160 करोड़ रुपए की विदेशी मुद्रा की बचत हुई है। मेंटेनेंस कमांड के air officer commanding in chief ने कहा कि ये बचत केवल पहले खरीद चक्र से थी और आगे और अधिक बचत होगी। उन्होंने कहा कि भारतीय वायुसेना के स्वदेशीकरण प्रयासों और स्टॉकिंग नीति ने सुनिश्चित किया है कि मिग 29 जैसे रूसी लड़ाकू विमानों की ऑपरेशनल क्षमता प्रभावित न हो, इसीलिए भारत ने स्वदेशीकरण पर जोर दिया। इसके अलावा एयर मार्शल ने बताया कि एम आई सेवनटीन वी फाइव हेलीकॉप्टरों की मरम्मत और ओवरहॉल के लिए पूरी तकनीक रूस के द्वारा हस्तांतरित नहीं की गई थी, लेकिन महत्वपूर्ण जो कंपोनेंट्स है उन्हें स्वदेशी रूप से तैयार करके इन कमियों को दूर किया गया और 12 हेलीकॉप्टरों के पहले बैच की ओवरहॉलिंग की गई है। भारतीय वायुसेना अपनी तकनीकी नीतियों पर काम कर रही है और मदरबोर्ड जैसे विमान कंपोनेंट्स को विकसित करने की दिशा में भी काम कर रही है, जिनमें कि कई प्लेटफॉर्म्स में कुछ समानताएं हैं। कुल मिलाकर भारतीय वायुसेना के स्वदेशीकरण प्रयास के लिए ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, जिससे कि भारतीय वायुसेना को और अधिक आत्मनिर्भर बनाया जाएगा और देश का पैसा बचाया जाएगा। इसके अलावा भारतीय एरोस्पेस उद्योग को बढ़ावा मिलेगा और कई नौकरियां भी पैदा होंगी।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारतीय नौसेना ने रूसी मूल के मिग 29 के पर इसराइल द्वारा सप्लाई की गई Rampage long range air to ground सटीक स्ट्राइक हथियार को इंटीग्रेट करना शुरू कर दिया। रैम्पेज एक लंबी दूरी का हवा से जमीन पर मार करने वाला खोज रहित सटीक हमला करने वाला हथियार है, जिसे कि दुश्मनों के हाई वैल्यू टारगेट्स को खत्म करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसकी मारक क्षमता 200 किलोमीटर तक है और इसे अलग-अलग प्रकार के वॉरहेड से लैस किया जा सकता है। भारतीय नौसेना ने रैम्पेज को 40 मिग 29 के फाइटर जेट्स बेड़े में एकीकृत किया है, जिससे कि इनकी आक्रामक क्षमताएं काफी बढ़ गई हैं। इंडियन एयरफोर्स भी रैम्पेज खरीदने वाली है, जिसे कि वो अपने उन्नत मिग 29 यूपीजी बेड़े में लगाएगी। रैम्पेज दोस्तों एक घातक हथियार है और ये दुश्मन के खिलाफ प्रिसाइज स्ट्राइक कर सकता है, वो भी मिनिमल कोलैटरल डैमेज के साथ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आप सब जानते हैं कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने कई बड़े सौदों को मंजूरी दी है, जिसमें कि 97 Tejas mark one A fighter jets भी शामिल है, लेकिन 114 MRFA के लिए एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी नहीं दी गई है। इस बारे में इंडियन एयरफोर्स के फॉर्मर वाइस चीफ ने कहा कि सारे प्रोसेस को देखते हुए MRFA एयरक्राफ्ट की डिलीवरी 6 से 7 सालों तक हो पाएगी। वहीं तेजस मार्क टू भी इस समय तक इंडक्शन के लिए तैयार होगा। यही कारण है कि भारत सरकार ने MRFA पर कोई जोर नहीं दिया। हालांकि इंडियन एयरफोर्स फिर से जोर डाल सकती है भारत सरकार के ऊपर कि तेजस मार्क टू की मौजूदगी में 114 MRFA जो फाइटर जेट्स हैं वो खरीदे जाएं। हालांकि बड़ा सवाल है कि क्या MRFA प्रोग्राम डेड हो चुका है या सरकार इसके लिए और लंबा वक्त ले सकती है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों पाकिस्तानी एयरफोर्स ने JF-17 थंडर के लेटेस्ट वर्जन को अपनी वायुसेना में शामिल करना शुरू कर दिया है, जिसे कि पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स और चेंगदू एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन ने संयुक्त रूप से तैयार किया है। पाकिस्तानी एयरफोर्स ने नवंबर में घोषणा की थी कि नया ब्लॉक 3 संस्करण पहले वाले ब्लॉक 2 संस्करण की तुलना में काफी उन्नत क्षमताओं के साथ आएगा। पाकिस्तानी वायुसेना का कहना है कि इसमें कई तरीके के सुधार किए गए हैं, जिसमें कि इसकी बेहतर गतिशीलता होगी, एक विस्तारित सीमा होगी और एक बढ़ी हुई युद्ध क्षमताएं शामिल होगी। इसके अलावा इसके रडार क्रॉस सेक्शन को कम करने के लिए इसमें कंपोजिट का इस्तेमाल किया जाएगा। यानी इसके अलावा चाइना की तरफ से भी कहा गया है कि विमान को लेटेस्ट आईसा रडार से भी लैस किया गया है। ये रडार प्रणाली Nanjing research institute of electronics technology के द्वारा विकसित की गई है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों इसरो के प्रमुख एस सोमनाथन जी ने कहा कि भारत के पहले मानव अंतरिक्ष यान मिशन गगनयान के लिए चुने गए अंतरिक्ष यात्री अब तैयार हैं और 2025 का इंतजार कर रहे हैं। गगनयान प्रोग्राम का लक्ष्य 2025 में 3 दिनों के मिशन के लिए 4 अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजना और उन्हें सुरक्षित रूप से पृथ्वी पर वापस लाना है। एस सोमनाथन जी ने बताया कि इसरो इस मिशन को संभव बनाने के लिए टेक्नोलॉजी विकसित कर रहा है। यही नहीं, उन्होंने बताया कि पहले मिशन के लिए हमने उनमें से 4 को चुना है। हमारा प्रयास है कि उन्हें 2025 में अंतरिक्ष में भेज दिया जाए और सुरक्षित रूप से उन्हें पृथ्वी पर लाने का उद्देश्य है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। चीन को अपने पड़ोसी देशों की जमीन हड़पने की भूख रहती है। तिब्बत हो, नेपाल हो या भारत, उसने किसी को नहीं छोड़ा। उसकी नज़र भूटान पर भी है और भूटान को भी वो निगलना शुरू कर चुका है। हाल ही में कम्युनिस्ट ड्रैगन ने भूटान के कई सारे इलाकों पर कब्जा किया है, जिन्हें लेकर जल्द ही उसकी भूटान के साथ वार्ता और करार होने की उम्मीद है। लेकिन वो जब होगा तब होगा। लेकिन चाइना ने अपने सिकंजा भूटान पर और तेज कस लिया है और उसके कई इलाकों को उसने हड़पना शुरू कर दिया है। चीन ने भूटान के कई इलाकों पर कब्जा जमा लिया है। इस बारे में ब्रिटेन के थिंक टैंक ने जानकारी दी है। साथ ही उन्होंने एक अध्ययन के आधार पर कहा है कि बीजिंग की चाल कामयाब होती दिख रही है। भूटान के साथ होने वाले करार में शायद चीन की कब्जाई जमीन पर उसी का हक माना जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट्स। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब, आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।